बीड में हुई टीचर की हत्या आरोपियों को पकड़ने के लिए भाई ने किया आत्मदाह का प्रयास मैं रपिक कामदार हिन्दसारी रिकोर्डर में आपका स्वागत है आज हम एक खबर आपको माराश्य की बीड जीले से बता रहें बीड में वहांके राजनेता जैडत शिर्शागर की एक अपनी आरमी स्कूल है इस साजी दली की दो दिन पहले हत्या कर दी गई धार दार हत्यारों से पेट और सीने पर वार करके उनकी हत्या कर दी गई हत्या की खबर मिलते ही जिला अस्पताल के अंदर उनके रिष्यदारों की चाहने वालों की दोस्त अभाबों की सब की भीड लग गई वहीं घटना की खबर मिलते ही वरिश पुलिस अधिकारी भी घटना सेल पर पहुँच गई इस घटना के दौरान जिला अस्पताल में क्या हालात थे क्या मनजर था वो हम आपको दिखा रहे हैं कौन है टीचर सेयद साजीद अली वो भी हम आपको बता रहे हैं वहीं बीड के बाले पीर इलाके में इस आर्मी स्कूल में ये वारदात होने के बाद जो है इसमें शामिल लोगों के खिलाप बीड पुलिस ने अपरात दर्ज कर लिया है सेयद साजीद अली मीर अनसार अली की हत्या के आरोप में शेक रशीद, शेक मजर उर्फ हाप मडर, शेक रहीम ऐसे तमाम अपरादियों के नाम है वहीं सेयद साजीद अली के हत्यारों को जल्द से जल्द गिरफतार करने के लिए उनके रिष्टेदारों और तमाम लोगों ने जो है बीड एस पी से बाचीत की बाचीत के दोरान एस पी कारियाले में मृतक सेयद साजीद अली के एक रिष्टेदार ने खुद पर केरोसिन डाल करके आग लगा कर आतमधा करने का प्रयास किया पुलिस ने मौके पर ही उसे पकड़ लिया आग लगाने से रोक लिया वरना एक और बड़ी घटना हो सकती थी पुलिस का कहना है कि तीन इन में से अपरादियों को हमने गिरफतार कर लिया है बाकी की खोच की जा रही है इस पूरे मामले के चलते जो है सेयद साजीद अलि के परिवार और रिष्टेदारोंने अभी तक मृतक का शौव अपने कबजे में ने लिया है सभी आरोपियों की जब तक गिरफतारी नहीं की जाएगी तब तक हम शौव को अपने कबजे में नहीं लेगे जिसके चलते पिछले 30 घंटों से ये शव अस्पताल में ही रखा हुआ है बीड के बालेपीर परिसर में चलने वाले जैदत शिरसागर आर्मी स्कूल के टीचर साजित सेयद ली की हत्या और उस हत्या के बाद का पूरा घटना करम आरोपियों को अपराधियों को गिरफतार करने की मांग को लेकर के आत्मधाह का एसपी कारियाले में ही प्रयास ये पूरी जानकारी देने वाली थी आज के हमारी खबर जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ हिंदुस्तानी रिपोर्टर के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाईए